जय माता दी। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे तुला राशि के बारे में। 28 अप्रैल से लेकर 3 मई तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय वैशाख मास के शुक्ल पक्ष का समय है और तुला राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं 28 तारीख मंगलवार से। दोस्तों, 28 तारीख मंगलवार को दिन में पंचमी तिथि रहेगी और शाम को षष्ठी तिथि रहेगी। पूरे दिन आद्रा नक्षत्र होगा। चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर करेंगे। पूरे दिन राहु का नक्षत्र रहने वाला है। तुला राशि वालों, इस दिन आपको अपने कामों में सफलता मिलते हुए दिखाई देगी, लेकिन आपकी सोच बहुत अधिक बढ़ सकती है। आपके मन में बहुत सी नई इच्छाएं उत्पन्न हो सकती हैं। आप बहुत ज्यादा महत्वाकांक्षी हो सकते हैं, इसलिए आपको दूसरों की कदर भी करके चलना होगा। दूसरों की भावनाओं की कदर करें और अपनों की गलतियों को नजरअंदाज करें। इस दिन आपको अच्छा व्यवहार करना चाहिए। बोलचाल में मिठास रखें और मीठे बनकर अपने काम निकलवाने का प्रयास रखें। पारिवारिक रिश्तों में खटास ना आए, ऐसा प्रयास भी आपको करना है। इस दिन आपको स्वार्थ की भावना को त्यागना होगा और कुछ लोगों की मदद करके अगर आप आगे बढ़ेंगे तो दिन आपके लिए बहुत अति उत्तम होगा। दोस्तों का साथ मिलेगा, भाई बहनों का सहयोग मिलेगा, परिवार में सुख शांति बनी रहेगी, व्यापार की स्थिति बेहतरीन होगी और एक्स्ट्रा इनकम के भी रास्ते निकलेंगे। आपकी इनकम इस दिन बढ़ सकती है और पुरानी परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा। रुके हुए काम आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने की संभावनाएं हैं और सुनहरे अवसर इस दिन आपको मिलने वाले हैं। नौकरी में भी आप आगे बढ़ेंगे और नौकरी में नए काम मिलने की उम्मीद है। पुराने रुके हुए अधूरे काम बनते हुए दिखाई देंगे। अपनों का साथ मिलेगा। बस आपको कार्यस्थल पर किसी भी तरह से बहुत ज्यादा जल्दबाजी इस दिन नहीं करनी चाहिए। सोच समझकर लिए गए फैसलों में आप बहुत कामयाब रहेंगे। आप अपनी चतुराई से, अपनी तेज बुद्धि से मुश्किल कामों को आसान बनाने वाले हैं और दूसरों का साथ भी मिलेगा। बस आपको सब्र और धैर्य भी रखना है और अपनी सोच को अपने काम में लगाना है। शॉर्टकट के रास्ते ना ढूंढें और रिस्क लेने से बचें। दोस्तों, इस दिन पढ़ाई लिखाई में आपका मन लगेगा, आपकी सेहत अच्छी रहेगी, वैवाहिक जीवन भी खुशहाल रहेगा और आपकी लव लाइफ भी खास रहेगी। बात करें 29 तारीख बुधवार की, इस दिन दिन में षष्ठी तिथि रहेगी, शाम को सप्तमी तिथि होगी, पुनर्वसु नक्षत्र होगा, चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर करेंगे, बृहस्पति का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। यह समय कर्ज की स्थिति को समाप्त करेगा, कर्ज चुकाने के नए रास्ते निकलेंगे और धन की व्यवस्था होगी। रुका फंसा धन मिलने की संभावनाएं प्रबल हैं।
और लिए गए उधार की वापसी होगी और अगर आपने किसी को उधार दे रखा था तो आपके पास भी रुका फंसा धन वापस आ सकता है। यह समय आपको नए कामों के लिए धन की व्यवस्था होने वाली है और जन्म स्थान से दूर स्थल से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। यात्राओं में सफलता मिलेगी। अगर जरूरी कामों के लिए घर से निकलना पड़ता है तो आपके द्वारा की गई यात्राएं और आपके द्वारा किए गए प्रयास कामयाब रहेंगे। दोस्तों का साथ, भाई बहनों का साथ, मित्रों का साथ, सहकर्मियों का साथ, घर परिवार के लोगों का साथ मिलने वाला है। विशेष मान सम्मान मिलेगा और विशेष तरक्की और धन लाभ इस दिन प्राप्त होगा। जॉब में प्रमोशन मिल सकती है और आपके शत्रुओं का नाश होगा। गुप्त शत्रु पूरी तरह समाप्त होंगे और वाद विवाद में, लड़ाई झगड़े में भी आप आगे रहेंगे। इस दिन पूजा पाठ में, धर्म अध्यात्म में भी आपकी रुचि रहेगी और इष्ट देव की कृपा भी प्राप्त होगी। बात करें 30 तारीख गुरुवार की, इस दिन दिन में सप्तमी तिथि रहेगी और शाम को अष्टमी तिथि रहेगी। पूरे दिन पुष्य नक्षत्र होगा। चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे और शनि का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। करियर के लिहाज से यह दिन आपके लिए बहुत ज्यादा शुभ है। आपको नई नौकरी मिल सकती है। नई नौकरी तलाश कर रहे लोगों को शुभ समाचार मिलेंगे। ऑनलाइन किसी भी एग्जाम और इंटरव्यू को आप क्लियर कर सकते हैं। पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी और सामाजिक स्तर पर आपका दायरा भी बढ़ेगा। बड़े-बड़े लोगों से संबंध कायम होंगे। इस समय में किया गया निवेश आपको भविष्य में बड़ा फायदा दिलाएगा। यह समय अहम फैसले लेने का है। इस दिन आपको छोटी-छोटी बातों को दिल पर नहीं लेना चाहिए। कामकाज अधिक होगा, बिजी होंगे और अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है, लेकिन आप मेहनत करने को तैयार रहेंगे और आपके द्वारा किए गए प्रयास आपको कामयाब करेंगे। जमीन जायदाद के मामलों में इस दिन विशेष फायदा मिलेगा। इस दिन परिवार से पुरानी संपत्ति के वाद विवाद सुलझ सकते हैं और घर परिवार से धन दौलत मिल सकती है। कुछ पारिवारिक जिम्मेवारियां भी पड़ेंगी। घर में नई रेनोवेशन हो सकती है, नया सामान भी आ सकता है। मनपसंद चीजें आपको प्राप्त होंगी। धन आने के अच्छे संकेत हैं और गुप्त धन की प्राप्ति भी होगी। लव लाइफ इस दिन बेहद खास रहेगी। आपस में प्यार और विश्वास बढ़ेगा और नए संबंध भी बन सकते हैं। यह समय विद्यार्थियों को विशेष कामयाबी देगा। शिक्षा में बहुत अच्छा मन लगने वाला है और आने वाली समस्याएं दूर होंगी। पढ़ाई लिखाई में आप आगे रहेंगे और किसी भी तरह के ऑनलाइन एग्जाम को भी आप आसानी से क्लियर कर पाएंगे। यह समय आपकी नई मित्रता भी आगे बढ़ेगी, नए संबंध बन सकते हैं और नए लोगों से दोस्ती हो सकती है। ये संबंध आपकी किसी भी तरह से ऑनलाइन भी बन सकते हैं। दोस्तों, यह समय आपके लिए बेहद खास है। पिताजी से बड़ा फायदा मिलने की उम्मीद है। सरकारी विभागों से जुड़े लोगों और जरूरी सेवाओं से जुड़े लोगों को विशेष फायदा होगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए काम आपकी सराहना करवाएंगे। आपसे लोग प्रभावित होंगे, आप आकर्षण का केंद्र बनेंगे और लोग आपके कामों की तारीफ करेंगे। आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। सेहत आपकी बहुत अच्छी रहेगी। वैवाहिक जीवन भी अच्छा रहेगा। हर प्रकार से यह समय आपके लिए उत्तम है।
बात करें एक तारीख शुक्रवार की, इस दिन दिन में अष्टमी तिथि रहेगी, शाम को नवमी तिथि रहेगी, आश्लेषा नक्षत्र होगा, चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे, बुध का नक्षत्र रहेगा। इस दिन किस्मत का साथ मिलेगा, धन आने के अच्छे संकेत हैं, लेकिन जरूरी कामों के चलते खर्च बढ़ सकते हैं। इस दिन आपको नए निवेश करने पड़ सकते हैं, बदलाव का मूड बन सकता है, काम करने की नीति में कुछ बदलाव हो सकता है, रिस्क लेने से बचना चाहिए। हालांकि लिए गए फैसलों में आप कामयाब रहेंगे, लेकिन आपको अकेले में बहुत बड़े फैसले नहीं लेने चाहिए। इस दिन घर परिवार के लोगों की सलाह भी लेकर चलें। पूजा पाठ में धर्म आध्यात्म में विशेष रुचि रहेगी, आपकी नॉलेज बढ़ेगी और नए लोगों के आप संपर्क में आएंगे। ये लोग आपकी पुरानी समस्याओं को हल करने में आपकी मदद करेंगे। इस दिन आपके मित्र भी आपके काम आने वाले हैं। बस आपको इस दिन अपनी कंसंट्रेशन को बेहतर करना है, परेशान होने से बचना है। अधिक काम के चलते मन परेशान भी हो सकता है। अगर आप घर में खाली बैठे हैं तो आपका मन परेशान हो सकता है, इसलिए आपको सब्र और धैर्य भी बनाए रखना है। ठंडे रहकर अपने कामों को निकलवाने का प्रयास करें और इस समय को निकलने दें। दोस्तों का साथ भी मिलेगा, मौज मस्ती भी होगी, लेकिन अनावश्यक खर्चों से बचना चाहिए। दोस्तों बात करें दो तारीख शनिवार की, इस दिन दशमी तिथि रहेगी, मघा नक्षत्र होगा, चंद्रमा सिंह राशि से गोचर करेंगे, केतु का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। यह समय आपके लिए बहुत बड़े लाभ का है। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, धन जुड़ने लगेगा, खर्चों पर रोक लगेगी और सेहत में बड़ा सुधार देखा जाएगा। इस समय में विशेष मान सम्मान प्राप्त होगा। कॉन्फिडेंस आप में बहुत अच्छा रहेगा। अपनी उम्र से बड़े लोगों से फायदा होगा और माता पिता से कोई नए काम के लिए मंजूरी मिल सकती है। यह समय बड़े भाई बहन भी आपके काम आ सकते हैं। संतान सुख की प्राप्ति होगी और यह समय आपकी लव लाइफ को भी बेहतरीन करेगा। आपसी रिश्तों में मिठास आएगी, एक दूसरे के साथ फोन पर बात हो सकती है और अपने पार्टनर का साथ आपको अच्छा लगेगा। दोस्तों यह दिन आपके लिए अति शुभ है। बात करें तीन तारीख रविवार की, इस दिन एकादशी तिथि रहेगी, पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र होगा, चंद्रमा सिंह राशि से गोचर करेंगे, सूर्य का नक्षत्र रहेगा। रविवार का दिन आपके लिए बहुत ज्यादा शुभ और खास है। इस सप्ताह में जो काम आपके अब तक नहीं बन पाए थे वो इस रविवार को बन जाएंगे। रविवार का दिन आपके लिए महाभाग्यशाली होगा। आपके अंदर जोश उत्साह को भरेगा और आपको पुरानी बीमारियों से छुटकारा दिलाएगा। बड़ी पुरानी समस्याएं और बड़ी पुरानी शारीरिक बीमारियां भी इस दिन दूर हो जाएंगी। आपके कष्ट दूर होंगे और आगे बढ़ने के रास्ते निकलेंगे। यह समय आपका दबदबा भी कायम होगा। अपने घर परिवार में घरेलू मोर्चे पर भी आप आगे रहेंगे। आपकी बात को लोग मानकर चलेंगे, आपकी राय लेना पसंद करेंगे, आप आकर्षण का केंद्र बनेंगे। आपके द्वारा की गई प्लानिंग आपको बड़ा फायदा दिलाएगी। यह समय लॉटरी द्वारा धन की प्राप्ति हो सकती है और धन से संबंधित हर प्रकार की समस्या पूरी तरह समाप्त होगी।
इस प्रकार से आपको कई तरह की खुशियां और शुभ समाचार रविवार को मिल सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से जय माता दी, जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें।